हेलो एवरीवन, आज के वीडियो में हम लोग चर्चा करेंगे क्लास सेवन के हिस्ट्री का third chapter the Delhi Sultan का पार्ट वन का हिंदी समरी। तो चलिए देर ना करते हुए वीडियो की तरफ रुक लेते हैं। फ्रेंड्स, हमने चैप्टर टू में देखा कि कावेरी डेल्टा जैसे क्षेत्र बड़े राज्यों के केंद्र बन गए थे और हमने ये भी चैप्टर टू में देखा कि वहाँ दिल्ली का कोई जिक्र नहीं था कि दिल्ली किसी राज्य की राजधानी रही हो। इसका वजह यह है कि दिल्ली महत्वपूर्ण शहर बारहवीं शताब्दी में ही बना था, जिसके कारण चैप्टर टू में हम लोग दिल्ली के बारे में चर्चा नहीं कर रहे थे। यहाँ नीचे हम लोग देख सकते हैं कि एक फिगर पहले मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। नीचे के पेज में दिया गया है द रूलर्स ऑफ दिल्ली. इसमें हम लोग देख सकते हैं कि अलग-अलग वंशों ने कब से कब तक राज्य किया था। यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं और इसको समझ सकते हैं कि किस राजवंश ने कब से कब तक का अपना राजकाज संभाला था। पहले पहर तोमर राजपूतों के काल में दिल्ली किस साम्राज्य की राजधानी बनी? बारहवीं सदी के मध्य में तोमरों को अजमेर के चौहानों ने परास्त किया। तोमर और चौहानों के राज्यकाल में ही दिल्ली वाणिज्य का एक महत्वपूर्ण केंद्र बन गया था। इस शहर में बहुत सारे समृद्धिशाली जैन व्यापारी रहते थे, जिन्होंने अनेक मंदिरों का निर्माण भी करवाया था। यहाँ देहलीवाल कहे जाने वाले सिक्के भी ढाले जाते थे, जो काफ़ी प्रचलन में भी थे। तेरहवीं सदी के शुरुआत में दिल्ली सल्तनत की स्थापना हुई और इसके साथ दिल्ली एक ऐसी राजधानी में बदल गई जिसका नियंत्रण इस उपमहाद्वीप के बहुत बड़े क्षेत्र पर फैल चुका था। नीचे हम लोग फिगर वन में अभी तुरंत हमने जो देखा है उसमें पांच वंश के बारे में दिया गया है और बताया गया है कि कौन-कौन से सुल्तान कब से कब तक बने रहे थे। जिस इलाके को हम आज दिल्ली के नाम से जानते हैं वहाँ इन सुल्तानों ने अनेक नगर बसाए थे। ठीक है, जैसे कि यहाँ दिया गया है, इसमें सभी बताया गया है कि कब से कब तक सुल्तान ने राज किया था और कौन-कौन से नगर को बसाया था। अब इसके आगे की तरफ हम लोग रुक लेते हैं। Finding out about the Delhi sultans, यानी कि दिल्ली के सुल्तानों के बारे में जानकारी। हालांकि अभिलेख, सिक्कों और भवन निर्माण कला के माध्यम से काफ़ी सूचना मिलती है, मगर और भी महत्वपूर्ण वे इतिहास तारीख है जो सुल्तानों के शासनकाल में प्रशासन की भाषा फारसी में लिखे गए थे। तवारीख के लेखक सचिव, प्रशासक, कवि और दरबारियों जैसे सुशिक्षित व्यक्ति होते थे, जो घटनाओं का वर्णन भी करते थे और शासकों को प्रशासन संबंधी सलाह भी देते थे। वे न्याय संगत शासक के महत्व पर भी बल दिया करते थे।
ये कुछ और बात जो है जिसे ध्यान में रखने की आवश्यकता है, जिसमें पहले है तवारीख के लेखक नगरों में, विशेष करके दिल्ली में रहते थे, गांव में शायद ही कभी रहते हों। वे अक्सर अपने इतिहास सुल्तानों के लिए उनसे ढेर सारे इनाम इकराम पाने की आशा में लिखा करते थे। तीसरा, ये लेखक अक्सर शासकों को जन्मसिद्ध अधिकार और लिंग भेद पर आधारित आदर्श समाज व्यवस्था बनाए रखने की सलाह भी देते थे। उनके विचार से सारे लोग सहमत नहीं होते थे। सन 1236 में सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी रजिया सिंहासन पर बैठी। उस युग के इतिहासकार मिन्हाज ए सिराज ने स्वीकार किया है कि वो अपने सभी भाइयों से अधिक योग्य और सक्षम थी, लेकिन फिर भी वह एक रानी को शासक के रूप में मान्यता नहीं दे पा रहा था। दरबारी, जो वहाँ के दरबारी जन थे, उन्होंने भी उसके, उसे स्वतंत्र रूप से शासन करने की कोशिश से प्रसन्न नहीं थे वे लोग। सन 1240 में उसे सिंहासन से हटा दिया गया था। यहाँ नीचे दिया गया है रजिया के बारे में मिन्हाज ए सिराज के जो विचार थे उसको यहाँ पे बताया गया है, इसको हम लोग देख लेते हैं। मिन्हाज ए सिराज का सोचना था कि ईश्वर ने जो आदर्श समाज व्यवस्था बनाई है उसके अनुसार स्त्रियों को पुरुषों के अधीन होना चाहिए और रानी का शासन इस व्यवस्था के विरुद्ध जाता था। इसलिए वो पूछता है, खुदा की रचना के खाते में उसका ब्यौरा चूँकि मर्दों की सूची में नहीं आता, इसलिए इतनी शानदार खूबियों से भी उसे आखिर हासिल क्या हुआ। रजिया ने अभी अपनी अभिलेख और सिक्कों पर अंकित करवाया कि वो सुल्तान इल्तुतमिश की बेटी थी। आधुनिक आंध्र प्रदेश के वारंगल क्षेत्र में किसी समय काकतीय वंश का राज्य था। उस वंश की रानी रुद्रमा देवी, जिन्होंने बारह सौ बासठ से बारह सौ नवासी के मध्य राजकाज संभाला था, उनके व्यवस्था से रजिया का व्यवहार बिल्कुल ही विपरीत था। रुद्रमा देवी ने अपने अभिलेख में अपना नाम पुरुषों जैसा लिखवाकर अपने पुरुष होने का भ्रम पैदा किया था। एक और महिला शासक थी कश्मीर की रानी दिद्दा, जिन्होंने 980 से 1003 तक शासन किया था। उनका नाम दीदी से निकला है। जाहिर है प्रजा ने अपने प्रिय रानी को ये स्नेह भरा संबोधन दिया था। इसके नीचे अब देखते हैं अगला topic, from garrison town to empire, the expansion of the Delhi Sultanate, यानी कि दिल्ली सल्तनत का विकास और गैरिसन शहर से साम्राज्य तक का सफ़र। तेरहवीं शताब्दी के शुरुआत वर्षों में दिल्ली के सुल्तानों का जो शासन था वो गैरिसनों, यानी कि जो रक्षक सैनिक की टुकड़ी होती है उसे गैरिसनों कहा जाता है, उसके निवास के लिए बने मजबूत किलेबंद शहरों से परे शायद ही कभी फैला हो। शहरों से संबंध, लेकिन उससे दूर भीतरी प्रदेशों पर उनका नियंत्रण न के बराबर था और इसलिए उन्हें आवश्यक सामग्री, रसद आदि के लिए व्यापार, कर या लूट मार पर ही निर्भर, निर्भर होना पड़ता था।
दिल्ली से सुदूर बंगाल और सिंध के गैरिसन शहर का नियंत्रण बहुत ही कठिन था। बगावत, युद्ध, यहाँ तक कि खराब मौसम से भी उनसे संपर्क के नाजुक सूत्र छिन्न भिन्न हो जाते थे। शासक को अफगानिस्तान से आने वाले हमलावर और उन सूबेदार से बराबर चुनौती मिलती रहती थी जो जरा सी कमजोरी का आभास मिलते ही विद्रोह का झंडा खड़ा कर देते थे। इन चुनौतियों के चलते सल्तनत बड़ी मुश्किल से किसी तरह अपने आप को बचाए हुए थी। इसका स्थापना गयासुद्दीन बलबन के शासनकाल में हुआ और इसका विस्तार अलाउद्दीन खलजी और मोहम्मद तुगलक के राज्यकाल में हुआ। सल्तनत की भीतरी सीमाओं में जो अभियान चले, उनका लक्ष्य था गैरिसन शहर की पृष्ठभूमि में स्थित भीतरी क्षेत्र की स्थिति को मजबूत करना। इन अभियान के दौरान गंगा यमुना के दोआब से जंगलों को साफ कर दिया गया और शिकारी, संग्राहक तथा चरवाहों को उनके पर्यावास से खदेड़ दिया गया था। वह जमीन किसानों को दे दी गई और कृषि कार्य को प्रोत्साहन दिया गया। व्यापार मार्ग की सुरक्षा और क्षेत्रीय व्यापार की उन्नति की खातिर नए नए किले, गैरिसन शहर और शहर बनाए बसाए भी गए थे। दूसरा विस्तार सल्तनत की बाहरी सीमा पर हुआ। अलाउद्दीन खलजी के शासनकाल में दक्षिण भारत को लक्ष्य करके सैनिक अभियान शुरू हुए और ये अभियान महमूद तुगलक के समय में अपनी चरम सीमा पर पहुँचे। इन अभियानों में सल्तनत की सेनाओं ने हाथी, घोड़े, गुलाम और मूल्यवान धातु अपने कब्जे में ले ली। दिल्ली सल्तनत की सेनाओं की शुरुआत अपेक्षाकृत कमजोर थी, मगर डेढ़ सौ वर्ष बाद महमूद तुगलक के राज्यकाल के अंत तक इस उपमहाद्वीप का एक विशाल क्षेत्र इसके युद्ध अभियान के अंतर्गत आ चुका था। इसने शत्रुओं की सेनाओं को परास्त किया और शहरों पर कब्जा किया। इसके सूबेदार और प्रशासक मुकदमों में फैसले सुनाते थे और साथ ही किसानों से कर भी वसूला करते थे। लेकिन इतने विशाल क्षेत्र पर इनका नियंत्रण किस सीमा तक और कितना प्रभावी था, इसके बारे में हम लोग कुछ देखते हैं। यहाँ फिगर टू में बताया गया है कि बारहवीं सदी के आखिरी दशक में बनी कुव्वत अल इस्लाम मस्जिद तथा उसकी जो मीनारें हैं उसके बारे में यहाँ पे दिखाया गया है। नेक्स्ट है मस्जिद। थोड़ा सा जान लेते हैं मस्जिद के बारे में। ये अरबी का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ होता है ऐसा स्थान जहाँ मुसलमान अल्लाह की आराधना में सजदा यानी घुटने और माथा टेकते हैं।
जामा मस्जिद वह मस्जिद होती है जहां अनेक मुसलमान एकत्र होकर साथ-साथ नमाज पढ़ते हैं। नमाज की रस्म के लिए सारे नमाजियों में से सबसे अधिक सम्मानीय और विद्वान पुरुष को इमाम यानी कि नेता के रूप में चुना जाता है। इमाम शुक्रवार की नमाज के दौरान धर्मोपदेश भी देता है। नमाज के दौरान मुसलमान मक्का की तरफ मुंह करके खड़े होते हैं। भारत में मक्का पश्चिम की ओर पड़ता है। मक्का की ओर की दिशा को किबला भी कहा जाता है। दिल्ली के सुल्तानों ने सारे उपमहाद्वीप के अनेक शहरों में मस्जिद बनवाई। इससे उनके मुसलमान और इस्लाम के रक्षक होने के दावे को बल मिलता था। समान आचार संहिता और आस्था का पालन करने वाले श्रद्धालुओं के परस्पर एक समुदाय से जुड़े होने का बोध उत्पन्न करने में भी मस्जिदें सहायक थी। एक समुदाय का अंग होने के बोध को प्रबल करना जरूरी था, क्योंकि मुसलमान अनेक भिन्न-भिन्न प्रकार की पृष्ठभूमिया से भी आते थे। यहाँ फिगर में हम लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स, अलग-अलग मस्जिद के बारे में, जिसको अलग-अलग वंशों ने बनवाया था। इसका नेक्स्ट है a closer look administration and consolidation under the Khalji and Tughlaq. Friends, इस टॉपिक को देखेंगे हम लोग अपने नेक्स्ट वीडियो में। तो इस वीडियो में बस इतना ही, मिलेंगे अगले वीडियो में। तब तक हमारे चैनल पर बने रहिए और हमारे वीडियो को देखते रहिए।